तो finally guys हमारे game के अंदर इस बार के दिवाली का most demanding event आ चुका है जो है divine victory event हाँ भाई मैं उसी bundle की बात कर रहा हूँ जहाँ पर से हम लोगो स्री राम जी वाला bundle free में मिल रहा है हाँ तो guys अभी तो आप लोग इस screen में इस event interface को ध्यान से देखो मैं आपको बताती यार यह event है तो बहुत ही अधा simple बट यार अभी के time पे बहुत सारे बंदों को समझ में नहीं आ रहा है कि वो लोग आकर इस event को कैसे complete करेंगे तो अभी guys आप लोग बिल्गुल भी चिंता मत करो क्योंकि यार अभी इस वीडियो में आप लोग को हमारे गेम के अंदर आये हुए इस divine victory event का a to jet सारा information देने वाला हूँ यहां तो guys एको basically यह जो event है इस event के अंदर हम लोग को रावन वाला जो bundle दिखाया किया है उसको मारना है इस बंडल के उपर बॉस लिखे आप लोग देख पा रहे होगे बट यार बॉस वाले बंडल की चो एच्पी है वह है 200 एच्पी तो हम लोग को यहां पर चोटे चोटे सैनिक दिये हैं इनको मारना है और इनकी यहां तो चिंगो यहां पर जो आपका बंडल है यानी कि जो रामजी वाला बंडल है जिसके उपर यू लिखा हुआ है आप लोग देख पार होगे इस bundle के उपर 3 लिखा हुआ है और यहाँ पर एक knife बनी है तो देखो guys यह आप लोग की HP है जो कि अभी के time पे 3 है तो अब आप लोग को guys अपने से कम HP वाले बंदों को मारने है तो आप लोग boss को हरा के divine warrior bundle को free में claim कर पाओगे भाई first time हमारे game के अदर इतना must mail bundle free में मिल रहा है तो आप लोग इस मौके को miss मत करना और इस वीडियो को ध्यान से देखने है तभी आप लोग इस bundle को जल्दी से claim कर पाओगे हाँ तो guys देखो basically इस event के अंदर हम लोग को अपने character को move कराने के लिए एक special power चाहिए जो कि यार हम लोग को mission complete करने पर मिलेगी और guys आप लोग इस screen में खुदी देखो यहाँ पर यार बहुत ही simple simple से mission है जैसे कि यार हम लोग को एक match खेलने है तीन match खेलने है 12 match खेलने है headshot मारने है और यार इनी के बदले में हम लोग को यहाँ पर से token मिलेंगे और देखो guys मैं आप लोग को पहले ही बता दू daily आप लोग यहाँ पर से 6-7 token को collect कर पाओगे और जैसे यार आप लोग यह token को collect कर लोगे तो फिर guys यहाँ पर एक move का option है आप लोग को simply उस move के option पर click करने है और आप लोग के आसपास के box खुल जाएंगे जहाँ पर आप लोग move कर सकते हो अब देखो यार मैं तो सिफ आगे और left side में move कर सकता हूँ आप लोग उने देखा हो गयार जैसी मैंने उसे मारा तो मुझे उसका gold भी मिला यहां तो guys देखो simple simple भासा में आप लोग को बताऊं तो ऐसे ही आप लोग को move कर करके अपने से कम HP वाले बंदों को मारना है और आप लोग को इसके बदले में gold मिलेगा साथी साथ आप लोग की HP भी बड़ेगी and at last guys जैसी आप लोग के पास 200 से जादा HP हो जाएगी तो आप लोग सीधा boss वाले बंदल को मार लोगे और boss बंदल को मारते ही आप लोग को यह divine warrior बंदल free में मिल जाएगा भाई बहुत ही जादा simple event है बस आप लोग को थोड़ा ध्यान से से complete करना है तभी आप लोग इसको जल्दी जल्दी से complete कर पाओगे तो फिलाद तो guys देखो अभी मैंने आप लोग को हमारे game के अंदर आए हुए इस divine victory event का सारा का सारा information दे दिया है तो उम्मीदे गाइस आप लोग को ये event साती सात आज का वीडियो पसंद आओगा बागी फिलाद तो guys अभी तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पर ही end करते हैं मिलते हैं आप लोग से किसी और वीडियो में नहीं नहीं अपडेट्स के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर